आज हम बनाने जा रहे हैं आलो और मटर के पराठे आए चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं यह मैंने एक कप मक्के काटा लिया है इसको डाल देंगे और एक कप मैंने चावल काटा लिया है इसको भी डाल देंगे एक कप मैंने गेम काटा लिया इसको भी डाल देंगे एक कप यह मैने छहे साथ आलू लिया है, आलू को मैने अच्छे से धोके छील के उबाल लिया है, अब इसको हम मैस कर लेंगे उसके बाद हम आटे में डालेंगे, और हमने चटनी पीसी है, चटनी की र handic para faculty मैने यूट लाल रखिए है, जो मैने आलू का चालू बनाए था उसके साथ मैं इसकी रैस्पी डाल रखी है, इसमें मैं ने लेसुन, धनिया और जेड़का है, cit model चटनी को मैं ने रखा है और गीला पर प्रप्राइब में मुछ को जा thermal good माटर को सबसे पहले भून ले रेंगे दीखिये मैं पैन लिया है, मैं अलमे में आयल डाला है सरसों का इसमें हमें कुछ नहीं डालना है ध्रिफ मतर टालके भूलना है जब यह थोड़ा सा डूधाई हो जाएगा उसके बाद हम कैस बंद कर देंगे यह देखिए मतर को हमने भूलtu वर sommes ऑलग-़लग हो गया है हलकका सा ड्राइ हो गया है अब चलिए हम आठा गुणदेंगे सबसे पहले हम आलो को मैस कर लेते हैं उसके बाद गुणदेंगे आठा सारे आठोको हम मिला देंगे सुर्वभा दिये अब पर यह आजिएग लिया क satu मैं थोड़ा सा जीरा लिए एक चमस कॉब्श कर्स करके दालेंगेगे यह मैने छिंगर बीजależ नर्द साहद देंगे दोरन ढमश है एक वम मत बार दो जी सुआ धूत का णावा beti の ऊल्य चिप्त के डालेंगे काट के नहीं डालेंगे ऐसे तोड़ दोड़ के डाल देंगे इसमें धन्या और यह जो मैंने पेश्ट बनाया था अब इसको डाल देंगे इसमें आप अपनी quantity के हिसाब से आटा ले सकते हैं और मट्त रॉल भी आपनी quantity के हिसाब से ले सकते हैं आपको जितना बनाना हो टेश्ट अनुसर नमग डाल देंगे इसमें एक चममद, दो चममज और आधा ओर डाल देंगे अब सभी को हम अच्छे से मिला देंगे आठे में अब इसको दुबारा से हम इला देंगे अच्छे से अब हम आटा गुंदेंगे यह हमने गुन गुना पानी लिया है थोड़ा सा इससे हम आटा गुंद लेंगे थोड़ा थोड़ा पाई डाल के हम आटा गुंद लेंगे आज हम बनाएंगे मता रालू से पराठा इसमें मैं आठा को न कोड़ा है न negócio नोगोंटा वन लिए आठा को जुझ सिर्फ 1 गाड़ास पानी च łat dueń नहीं चोप बना लिये जीए चौके और गोल बन महें दिग्टार नाश्थे मुटा महीं अब भी breakfast में बना सकते हैं आप इसे बच्चों को lunch box में भी आराम से दे सकते हैं अब हम पराठा बेल लेंगे आप इस आठे से पूरी भी बना सकते हैं यह देखिए मैंने इक पराठा बेल लिया है इसको हम साइड में रख देंगे पहले हम बेल लेंगे उसके बाद हम आब इसमाया गपाठा बसे हम साँते हैं पराठे हम टोवेण और आप चाहिए घी भी लगा सकते हैं पराठे के दोस्तों आज कि हमारी रेस्पी कैसी लगी अब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर हमारे वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्काइब करें और सेर करें पराठा चाय से खाने में काफी टेश्टी लगता है यह दिखी पराठा मारा सिख गया है अब इसको हम कि आजा द्यार पराठा मारा सिख की तयार हो गया है इसको भी माँ ढालेंगे व्यूस 대해서 दाल देंगे कि इसी तरहां हम सारे पराठे को संग लेंगे विप पराठा सभी आ थी sell आप इसको चाहे के साथ चटनी के साथ साथ कैसे भी खा सकते हैं खाने में काफी टेश्टी लगता है आप इसको बच्चों के टिफिन में आराम से दे सकते हैं आप ये पराठा दही के साथ भी खा सकते हैं एक काफी साथ भी है ये देखिए टाइट बिल्कुल नहीं है आप सबको आज के मारे वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें अगर रेश्पी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स मे जरूर बताए कैसी बनी है ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आप सबको नॉटिफिकेशन मिलती रहे मिलते हैं नेस्ट वीडियो में थैंक यू